नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में कक्षा नौ विज्ञान की पाठ्यपुस्तक जो है उसके पाठ नौ बल और गति, पाठ तेरह पर्यावरण और पाठ पंद्रह प्राकृतिक संपदा जो कि आपके फर्स्ट ग्रेड सिलेबस में है, वो चीज़ें हम देखेंगे। इससे पहले के जो पाठ है उनका वीडियो मैं कल लगा चुका हूँ, आपके द्वारा बहुत पसंद किया गया। ये भी आपको पसंद आए तो इसको लाइक करना, अपने एक दोस्त को ज़रूर शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। पहला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर है, निम्न में से सदिश राशि है, तो सदिश राशि कौन सी है बताइए। गुरुत्वीय बल, ये किसी एक निश्चित दिशा की ओर लगता है, बाकी ये अदिश राशियां हैं। फोर एन एवं थ्री एन के दो बल एक ही वस्तु पर विपरीत दिशा में कार्यरत है, कण पर बल का परिमाण होगा। उत्तर है स वन एन। समझ में आए तो ठीक है, एक दो बार देखो, अगर हूबहू प्रश्न आ गया, देखा है ऐसा चार या पांच क्वेश्चन में से दो या तीन क्वेश्चन तो हूबहू आ जाते हैं, तो आपको आंसर याद रह जाएगा। वेग में परिवर्तन की दर है, क्या कहलाती है ये? वेग में परिवर्तन हो जाता है उसे कहते हैं त्वरण। ये इंपॉर्टेंट है, ये भी इंपॉर्टेंट है। संवेग का मात्रक है, अच्छा क्वेश्चन है संवेग, यहां उत्तर होगा किग्रा मीटर प्रति सेकंड। यहां आपके सामने एक पैराग्राफ बना हुआ है, एक समान वेग से गतिमान वस्तु का वेग समय आरेख है। चार आरेख बने हुए हैं, आप इसमें सही उत्तर को छांटिए। एक समान वेग से गतिमान वस्तु, वेग एक समान है उसका, तो यहाँ पे उत्तर होगा इसका, ये दो ऑप्शन और आपके सामने, यहाँ उत्तर होगा इसका स। वस्तु का संवेग निर्भर करता है, किस पर निर्भर करता है? वस्तु के द्रव्यमान पर। बल व द्रव्यमान, बल व द्रव्यमान त्वरण संबंधित समीकरण है। यहाँ इसका उत्तर होगा ए, एफ बराबर एम ए। बल का मात्रक है, अच्छा क्वेश्चन है ये। बल का मात्रक है किग्रा मीटर प्रति सेकंड, और वो जो था सेकंड यहाँ पे स्क्वायर है। संवेग का मात्रक है, किग्रा मीटर सेकंड, ये द, इनको याद कर लेना आप लोग अच्छी तरह से। इसका, इसका जो PDF है वो भी आपके मैं अवेलेबल करवा दूंगा, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, टेलीग्राम पे मिल जाएगा। यदि कोई पिंड नियत संवेग से सीधी रेखा में गतिमान है, यदि उस पर कोई बाह्य बल न लगे तो बताइए क्या होगा? वेग नियत रहेगा, उसका जो वेग है वो नियत रहेगा अगर उस पर कोई बाह्य बल नहीं लगे। किसी वस्तु का जड़त्व निर्भर करता है किस पर? वस्तु के द्रव्यमान पर निर्भर करता है, क्योंकि आकार से कुछ नहीं होगा बड़ा होने से, द्रव्यमान कितना है। पाँच किग्रा का एक पिंड दस मीटर प्रति सेकंड त्वरण से सरल रेखा में गतिमान है। पिंड पर कार्यरत परिणामी बल होगा, तो यहाँ पे होगा पचास न्यूटन। पाँच किग्रा है, दस है, पाँच गुणा दस पचास। किसी वस्तु पर बल आरोपित होने पर क्या होगा? उसकी गति बदल सकती है, उसकी गति की दिशा बदल सकती है, उसका आकार बदल सकता है, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट, इस वीडियो में करीब आपके लिए सत्तर से अधिक क्वेश्चन है। इसमें मैंने पाठ्यपुस्तक के प्रश्न और संजीव पासबुक का आभार प्रकट करते हैं कि अन्य महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि परीक्षाओं में आए हुए हैं, इंपॉर्टेंट हैं, वो भी इसमें शामिल किए हैं। एक किग्रा द्रव्यमान की वस्तु का भार होगा नौ पॉइंट आठ न्यूटन। अब ये ऐसे क्वेश्चन है भाई, मेरे तो समझ से बाहर के हैं, मगर आप लोगों के समझ में आए तो आप देख लेना। वीडियो का उद्देश्य आपके सामने क्वेश्चन उपलब्ध करवाना है। इसका उत्तर ब हो जाएगा। कोई वस्तु अपनी स्थिर या गति की अवस्था में परिवर्तन नहीं कर सकती, किस कारण? अपने जड़त्व के कारण। यदि किसी सतह के दी गई सतह पर बल दोगुना कर देते हैं तो दाब क्या होगा? बल अगर दोगुना कर दें तो दाब का क्या होगा? दोगुना हो जाएगा। तो ये अपने सामने क्वेश्चन थे सत्रह है। अब हम लेते हैं इसी पाठ के अन्य महत्वपूर्ण प्रश्न। अच्छे क्वेश्चन है ये, ये भी प्रैक्टिकल क्वेश्चन भी इसमें कुछ मिलेंगे जैसे कि एग्जाम में पूछे जाते हैं। प्रश्न है, एक पत्थर को किसी मीनार से गिराते हैं तो मीटर से, मीनार से बीस मीटर गिरने पर इसका वेग कितना होगा? ग्रेविटी है दस मीटर सेकंड स्क्वायर। तो यहाँ उत्तर हो जाएगा दोस्तों, बताइए अगर आपको आ रहा है बीस मीटर प्रति सेकंड, बीस मीटर प्रति सेकंड। यदि जब कोई गेंद ऊर्ध्वाधर दिशा में ऊपर की ओर फेंकी जाती है तो गुरुत्वीय त्वरण क्या होगा?
सीधी ऊपर फेंकी जाती है तो, तो ये तो यहाँ तो है उसकी गति की दिशा के विपरीत दिशा में होगा, क्योंकि पृथ्वी अपनी ओर खींचेगी और वो बल अपन ने ऊपर की ओर लगाया है। ऊर्ध्वाधर का मतलब ऊपर की ओर, ये इजीली समझ में आने वाला सा है। दूरी समय आलेख से प्राप्त क्षैतिज सीधी रेखा किस गति से संबंधित है? क्षैतिज का मतलब होता है ऐसे आड़ी रेखा। तीसरे का उत्तर होगा ए, शून्य वेग। एक वस्तु पाँच मीटर सेकंड के वेग से चलना प्रारंभ करती है। यदि किसी वस्तु का त्वरण दो मीटर सेकंड हो तो आठ सेकंड बाद उसका वेग होगा। तो यहाँ पे उत्तर है ए, इक्कीस मीटर सेकंड। प्रक्षेप के प्रक्षेप पथ की आकृति होती है, यहाँ उत्तर है द। छठा क्वेश्चन आप देखिए, अगर इस प्रकार के क्वेश्चन ध्यान रखिए आपके, अगर आप इनको अच्छी तरह से कर थोड़ा सा पाठ को आप पढ़ लेंगे तो समझ में भी आ जाएगा, या आया हुआ है तो आप ऐसे हल करें, ऐसे क्वेश्चन भी पूछ लिए जाते हैं। छठे का उत्तर है ए। सातवां क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है। इनमें थोड़ा सा जो है वो अब इतना समय भी नहीं है कि पाठ को पढ़ के फिर इसको जो है हम थोड़ा विश्लेषण करें, थोड़ा रिवीजन कर लिया जाए तो मुझे भी ये चीज़ें याद आ सकती है, काफ़ी टाइम पहले पढ़ी थी। तो यहाँ पे जो है उत्तर है ए। आठवां क्वेश्चन है, अब ये सारे हिसाब किताब वाले हैं, पत्थर का भी जो है वजन वजन हिसाब किताब करना पड़ेगा। आठवें का भी ए है। नवा, यदि दो राशियों का परस्पर ग्राफ सरल रेखा हो तो दोनों राशियां स अनुक्रमानुपाती होगी। दसवां क्वेश्चन आपके सामने है स्क्रीन पर, आप देखिए इसको। इसका उत्तर होगा ब। ग्यारहवां क्वेश्चन आपके सामने है, चार ऑप्शन आपके सामने, इसका उत्तर होगा स। क्वेश्चन बारह, इसका आंसर है द। किसी पिंड का तात्क्षणिक वेग मापा जा सकता है स्पीडोमीटर द्वारा। हाँ, तो ये वेग मापने का है, ये ध्यान रखें स्पीडोमीटर। चौदह नंबर क्वेश्चन, किसी गतिमान वस्तु का त्वरण ज्ञात किया जा सकता है वेग समय ग्राफ के ढाल द्वारा, जो ऊपर आए थे ना उस तरह से। निम्न में से बल का मात्रक नहीं है। अच्छा क्वेश्चन है, आने लायक है परीक्षा में। जूल, काजू आपको याद होगा, कार्य, कार्य का जो मात्रक है ये।
सोलह नंबर क्वेश्चन, जब व्यक्ति खुरदरी सतह पर चलता है तो सतह द्वारा आरोपित घर्षण बल व्यक्ति की गति की दिशा से विपरीत होता है। हम चलेंगे तो घर्षण बल विपरीत लगेगा, जैसे मोटर गाड़ी में चलते हैं ऐसा लगता है पेड़ पौधे पीछे भाग रहे हैं, वो स्थिति है। सत्रह क्वेश्चन है, इसका आंसर आप निकालिए, उत्तर होगा इसका एक मीटर सेकेंड। अठारह नंबर क्वेश्चन प्रैक्टिकल क्वेश्चन है, जिसे सामान्यतः जनरल साइंस में पूछे जाते हैं अक्सर। एक चलती बस से सड़क पर कूदने वाला व्यक्ति आगे की ओर गिर पड़ता है, इसका कारण है। क्या कारण है इसका? इसका उत्तर है ब, गतिशील अवस्था के जड़त्व के कारण व्यक्ति का ऊपरी हिस्सा गति में रहता है, जबकि पांव सड़क के संपर्क में आने के कारण स्थिर अवस्था में आ जाते हैं। बिल्कुल, तो ये ही वजह है जिससे कि वह, बाकी ऑप्शन अगर आप, हाँ एक और ध्यान रखें, ऑप्शन भी पढ़ा करें। कई बार ऑप्शन अब जैसे देखो ये आदत की वजह से, तो ऐसे कोई जो है चीज़ें, कई बार क्वेश्चन टफ होता है, ऑप्शन सरल होते हैं। उन्नीसवां, दो सतहों के मध्य गतिक घर्षण बल निम्न पर निर्भर नहीं करता। किस पर? सतहों के मध्य सापेक्ष वेग पर। बीसवां क्वेश्चन भी एक अच्छा प्रैक्टिकल क्वेश्चन है। एक साइकिल सवार पेडल मारकर साइकिल को गतिशील बनाए हुए हैं, तब पहिए पर लगने वाला घर्षण बल निम्न प्रकार का है। किस प्रकार का है? आगे वाले पहिए पर पीछे की ओर से, पीछे वाले पहिए पर आगे की ओर से, इस प्रकार का बल इसमें लगेगा। इक्कीसवां क्वेश्चन है, समान वेग से सरल रेखीय पथ पर गतिशील एक ट्रेन में एक बच्चे ने हाइड्रोजन गैस के गुब्बारे से बंधी हुई डोरी को हाथ में पकड़ रखा है। यदि ड्राइवर अचानक ब्रेक लगाता है तो गुब्बारा, यानी हाइड्रोजन वाला गुब्बारा तो इस तरह से जो ऊपर रहता है ना आसमान में उड़ा हुआ इस तरह से, यानी हाथ में ऊपर की ओर, तो क्या होगा? गुब्बारा ब्रेक लगाएगा तो क्या होगा बताइए? तो इक्कीस का उत्तर है पीछे जाएगा। इसको आप समझने का प्रयास करना। सर्कस में दौड़ते हुए घोड़े की पीठ पर बैठा घुड़सवार उछलकर पुनः घोड़े पर आ जाता है, क्योंकि <clears throat> क्या नियम काम करेगा यहाँ पे? यह गतिशीलता का जड़त्व है। एक गुटका एक टेबल पर रखा हुआ है, प्रतिक्रिया बल होगा, या ये गुटखा खाने वाला नहीं है, ऊपर की ओर टेबल द्वारा। चौबीसवां क्वेश्चन, घर्षण रहित फर्श यानी चिकना किसी व्यक्ति को चलने के लिए निम्न नियम की सहायता लेनी होगी, नहीं तो वह क्या होगा? स्लिप हो जाएगा। न्यूटन के तृतीय नियम की। एक कार घर्षणयुक्त सड़क पर नियत वेग से गतिशील है, यानी एक कार जा रही है तो क्या होगा? ए, कार के इंजन के द्वारा बल लगाया जा रहा है।
ऑप्शन देखने से समझ में आ जाएगा। एक तोप दागे जाने पर प्रतिक्षेपित होती है। छब्बीसवां क्वेश्चन आंसर है द, न्यूटन की गति के तृतीय नियम के कारण। यहाँ भी तीसरा नियम है, फर्श पर चल रहे हैं तो भी तीसरा नियम है, चिकने फर्श पर। संवेग में परिवर्तन की दर निम्न में से किसके बराबर होती है? अच्छा क्वेश्चन है, श बल। तो दोस्तों क्वेश्चन ये आपके सामने थे। अब हम अगले पाठ के क्वेश्चन लेते हैं। अगला पाठ, तो यहाँ पे आप ध्यान रखें कि व्याख्या जो है मैं नहीं कर रहा हूँ क्योंकि इसकी इतनी गहन जानकारी नहीं है। मेरा उद्देश्य इस वीडियो का आपके सामने क्वेश्चन को लाना है ताकि आपका समय बच सके। तो ये जो अगला पाठ है, इस पाठ के क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है और पाठ का नाम जो है वो है पर्यावरण। अच्छा क्वेश्चन है इसके, निम्न में से वायु प्रदूषक नहीं है। अच्छा क्वेश्चन है, तो यहाँ उत्तर हो जाएगा डीडीटी। ये तो एक पाउडर है जो छिड़कते हैं, बाकी ये sulphur dioxide, carbon dioxide, carbon monoxide, वो सब वायु प्रदूषण करती है। पारिस्थितिकी तंत्र शब्द की रचना किसने की? अच्छा क्वेश्चन, टेंसले, यानी इसने टेंशन ली पारिस्थितिकी तंत्र की। हरित ग्रह प्रभाव की प्रमुख गैस, बहुत अच्छा क्वेश्चन, ये कार्बन डाइऑक्साइड की वजह से होता है, तो सी ओ टू। निम्न में, यानी सबसे ज़्यादा ये है, निम्न में कृत्रिम पारितंत्र कौन सा है? ये भी अच्छा क्वेश्चन है। प्रैक्टिकल सस्य, सस्य का मतलब होता है कृषि, कृषि को बोलते हैं सस्य, खेती। अब ये अब मान लो ऐसा घुमा दिया हिंदी का तो कई बार पता नहीं चलता। अधिशोषण, अवशोषण, संघनन आदि किस प्रदूषण प्रकार के नियंत्रण में उपयोगी है? उत्तर आपके सामने है वायु। वायु में ही होता ना संघनन, जब बारिश होती है बूंदें ज़्यादा आ जाती है, उसमें हवा सोख लेती है पानी को, तो इस तरह से जो है ये थे। अब है अन्य महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर इसी पाठ के। पच्चीस क्वेश्चन है, इसमें अच्छे क्वेश्चन है। वायु प्रदूषण का प्रमुख कारण है, तो यहाँ उत्तर होगा द, उपरोक्त सभी है, सारे ही। दूसरा क्वेश्चन, कौन सी गैस रक्त में ऑक्सीजन की वहन क्षमता को प्रभावित करती है? कार्बन मोनोऑक्साइड होती है ये, ये है सीओ। ये अक्सर क्या होता है कि आप कई बार देखते हैं अखबार में आता है कि रात्रि भर लालटेन जलती रही, चिमनी जलती रही या सिगड़ी कोई कोयले वाली, और व्यक्ति की सुबह मृत्यु हो जाती है, क्योंकि वातावरण में सीओ कार्बन मोनोऑक्साइड बन जाती है, अपने रक्त में जाती है ऑक्सीजन के साथ, और रक्त फिर क्या है, ऑक्सीजन को ग्रहण नहीं कर पाता। तीसरा, निम्न में से अधिशोषक के रूप में प्रयुक्त किया जाने वाला पदार्थ है। सही उत्तर है सिलिका, अधिशोषक।
स्थल मंडल का कौन सा भाग है जो वायुमंडल जलमंडल से अन्योन्य क्रियाएं करता है? अच्छा क्वेश्चन है, वायुमंडल और जलमंडल से, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? स मृदा, मिट्टी है, दोनों से ही जो है वो क्रिया करता है। ध्वनि प्रबलता की सापेक्षिक इकाई है, तो यहाँ उत्तर हो जाएगा सोन। सोनोग्राफी होता ना, सोन। छठा, जैविक आवर्धन के लिए उत्तरदायी है, क्या उत्तर होगा? डीडीटी, जैविक आवर्धन। डब्ल्यू एच ओ द्वारा शहरी क्षेत्र में निर्धारित सुरक्षित शोर का स्तर है। अच्छा क्वेश्चन है, गुड क्वेश्चन, आने लायक। 45 डीबी याद रखें, पैंतालीस चार पाँच डेसिबल जो है वो सुरक्षित शोर है, इससे ज़्यादा असुरक्षित है। अस्पताल में क्षेत्रों में शोर की सहनशीलता का अंतर्राष्ट्रीय स्तर है, क्योंकि वहाँ मरीज रहते हैं, तो कितना होगा यहाँ पे? ए पैंसठ डीबी। जल प्रस्फुटन के लिए उत्तरदायी है, उत्तर होगा साइनोबैक्टीरिया। आपस में जुड़े सभी पारिस्थितिक तंत्रों का जाल है जीवमंडल, जीवमंडल बोलेंगे उसको। निम्न में से जैविक घटक का उदाहरण है, क्या है यहाँ पे? पादप। पारिस्थितिकी तंत्र शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किया, ये क्वेश्चन वैसे आ चुका है। टेंस ले, उसने टेंशन ली पारिस्थितिकी सबसे पहले। मनुष्य है, मनुष्य क्या है? तेरह का उत्तर है स सर्वाहारी, यानी मनुष्य के सब चलता है उसके। जीवमंडल में सम्मिलित है, क्या चीज हो जाएगी? द उपयुक्त सभी शामिल है। इस जल में भी जीव, वायु में भी जीव है, स्थल में भी जीव है, जीव है। पादप ऊतक के अपघटक है, पादप के जो ऊतक है उनको नष्ट करने वाले, तो यहाँ पे होगा स कवक, पादपों के लगते हैं पेड़ पौधों के। जैवमंडल में पाए जाने वाले अवसादी चक्र का उदाहरण है। देखिए दोस्तों, ये सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, जरूरी नहीं कि वो क्वेश्चन बनाने वाले सभी पाठों से लें, कई बार एक ही पार्ट से दो क्वेश्चन भी लिए जा सकते हैं, एक या दो पार्ट से, तो अच्छे क्वेश्चन है मेरे, मेरी नज़र में। सोलह प्रश्न का उत्तर है स फास्फोरस चक्र। अमोनिया को नाइट्राइट में परिवर्तन करने वाला जीवाणु है, सत्रह का उत्तर है ब नाइट्रोसोमोनास। अठारहवां, प्रौद्योगिकी पारिस्थितिकी तंत्र का प्रयोग करने वाले, ये नई चीज़ है, ये है हेबर, इसमें प्रौद्योगिक नाम आ गया तो हेबर, और ये केवल पारिस्थितिकी तंत्र की टेंशन ली इन्होंने। जंतु ऊतकों पर क्रिया करने वाले अपघटक है, जंतु ऊतक पर, तो इसका उत्तर है ए जीवाणु। कोई मानवीय त्रुटि रह जाए दोस्तों तो नीचे आंसर भी दिए गए हैं, उनसे आप मिलान कर लेना, बाकी संभावना कम है। ज्वालामुखी विस्फोट से उत्पन्न गैस है, अच्छा क्वेश्चन है, उपरोक्त सभी सारी जो इससे निकलती है।
वायु प्रदूषण नियंत्रण के अंतर्गत गैसीय वाष्पों के नियंत्रण की विधि है ए अधिशोषण। जल में प्रदूषकों को पृथक करने की विधि है। बाईसवें का उत्तर है ए व्युत्क्रमण परासरण। तेईसवां, हमारे शरीर में नाइट्रोजन युक्त पदार्थों का युग्म है ए प्रोटीन व न्यूक्लिक अम्ल। चौबीस, जल चक्र का मुख्य घटक है द उपरोक्त सभी। निम्न में से कौन सी गैस की सांद्रता में वृद्धि ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए उत्तरदायी है? बहुत अच्छा क्वेश्चन, ये पहले आ भी चुका है। तो यहाँ उत्तर होगा ए सी ओ टू। यानी ये कार्बन डाइऑक्साइड की विशेषता होती है कि वह गर्म चीज़ को, उष्मा को अपने में सोख लेती है। इस वजह से ग्रीन हाउस प्रभाव और वैश्विक उष्णता जो है वो बढ़ रही है। थोड़े क्वेश्चन और है दोस्तों, आप वीडियो पे बने रहें, जाए नहीं। यहाँ पे आपके सामने है, किसी खेत में नियोजित कार्यक्रम के अनुसार फसलों को बदल बदल कर बोना कहलाता है। अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ज़रूरी है। इसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं, फसल चक्र। इससे क्या होता है, मिट्टी की उपजाऊपन बना रहता है, इसे बोलते हैं सस्यावर्तन। ये हमारे पर भी लागू होता है। मान लीजिए आप एक ही किताब पूरे दिन पढ़ेंगे, बोर हो जाते हैं। आपने थोड़ी देर एक किताब पढ़ी, दो घंटे बाद दूसरी पढ़ी, तो बोरियत नहीं होती। वैसे ही ज़मीन जो है उसमें फसल चक्र ज़रूरी है। हर साल फसल बदलनी चाहिए ताकि ज़मीन को आराम मिले और उसकी उर्वरता बनी रहे। वायुमंडल में आयतन के अनुसार कार्बन डाइऑक्साइड पाई जाती है। अच्छा क्वेश्चन है, सरल क्वेश्चन होते हुए भी गलत हो जाता है दोस्तों ये। तो यह है जीरो पॉइंट जीरो तीन, याद रखें जीरो पॉइंट जीरो तीन। ये क्वेश्चन शायद आया हुआ भी है, मुझे लग रहा है किसी एग्जाम में। अब इसमें चार ऑप्शन दे देते हैं, वहाँ कंफ्यूजन हो जाते हैं। ऐसे नॉर्मली आपसे पूछे याद है, एग्जाम हॉल में क्या होता है, दबाव आ जाता है। अम्लीय वर्षा निम्न में से किसका परिणाम है? अच्छा क्वेश्चन, गुड क्वेश्चन। तो इसका उत्तर है ए, वायु प्रदूषण का परिणाम है। यानी वायु के अंदर जो है वो, अ, विभिन्न प्रकार के जो एस ओ टू वगैरह मिल जाती है, उससे फिर अम्ल जो है वो बन जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से पौधों को मृदा से प्राप्त होने वाला पोषक तत्व है जो उनके जरूरी है नाइट्रोजन, इनकी जड़ों में। एक ये और क्वेश्चन बनता है इसका, राइजोबियम नामक एक जीवाणु होता है जो पेड़ों की जड़ों में होता है, मुख्यतः जैसे मूंग वगैरह आदि, और नाइट्रोजन पहुंचाता है, फायदेमंद जीवाणु है वो। खरीफ की फसल, सिंपल क्वेश्चन मगर अच्छा क्वेश्चन। सोयाबीन, ये दो दो अक्षर वाली है ना, गेहूं, चना, जौ, राई, सरसों, ये तो है रबी की। चावल, गन्ना, जवार, बाजरा, मोठ, तिल, मूंग, सोयाबीन, ये सब है खरीफ की।
अगला क्वेश्चन यहाँ थोड़े से ये भी लिए हैं। आपने कहा था, मैंने कल पूछा था कि अति लघुधरात्मक भी ले क्या, तो इसका एक वीडियो अलग से बना देंगे, ये तो डेमो के सैंपल के लिए। वायु की गति मापने वाला उपकरण एनीमोमीटर, अच्छा क्वेश्चन है। प्रदूषण किसे कहते हैं? तो ये मृदा में होने वाले परिवर्तन। प्राकृतिक संसाधन किसे कहते हैं? ये शैवाल ब्लूम, ये अच्छा क्वेश्चन है। शैवाल ब्लूम जो है वाहित मल में उपस्थित पोषक तत्वों की अधिकता से जल में शैवालों की अतिवृद्धि हो जाती है, जैसे सारी सतह शैवालों से भर जाती है, जिसे शैवाल ब्लूम कहते हैं। ध्वनि बूम, ध्वनि बूम जो है ध्वनि की गति से तेज चलने वाले सुपरसोनिक विमान अपने पीछे तीव्र ध्वनि तरंगे छोड़ता है, उसे ध्वनि बूम कहते हैं। मिश्रित कृषि, कृषि के साथ पशुपालन, मछली पालन आदि करना, ये भी अच्छा क्वेश्चन है। वायुमंडल में सबसे अधिक पाई जाने वाली गैस नाइट्रोजन अठहत्तर प्रतिशत है ना। आप कमेंट करके बताइए ऑक्सीजन कितने प्रतिशत है। अब ये लास्ट पार्ट है आपके विज्ञान का और इसके हम आंसर देखते हैं। हाँ, पहला प्रश्न, जीवों में जल का सबसे महत्वपूर्ण उपयोग किस कारण होता है? स, जल की विलायक प्रकृति के कारण। दूसरा, पौधों को मृदा से प्राप्त होने वाला पोषक नहीं है, द सी। नाइट्रोजन है, ये शायद फास्फोरस, ये कैल्शियम, ऐसे कुछ होगा, आप देख लेना। पौधों के पर्णहरित को विघटित करने वाला वायु प्रदूषक है ए एस ओ टू। निम्न में से कौन सा पादप वायुमंडल में एस ओ टू का प्रदूषक सूचक है? तो यहाँ पे होगा द लाइकेन. और अगला है हाइड्रोकार्बन, इसका उत्तर है स। आप इसको जो है मिलान करते जाना। जल प्रदूषक द, अब मैं बोलूंगा नहीं, आप पढ़ते जाओ।
सम्भवाम्यात्ममायया। यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत। अभ्युत्थानमधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम्। परित्राणाय साधूनां
पंद्रहवां का स
च दुष्कृताम्।
एम जी मैग्नीशियम,
धर्म
ये वायुमंडल में ये क्वेश्चन आया था अभी अठहत्तर। अठारहवां भी अच्छा क्वेश्चन है, चावल, इन इनमें चावल अच्छा है। वर्मी कंपोस्ट अच्छा क्वेश्चन है, केंचुआ खाद बनती है इससे,
कर्म च मे दिव्य।
कार्बनिक खेती।
एवं यो तत्त्वतः। त्यक्त्वा देहं पुनर्जन्म। नैति मामेति सोऽर्जुन।
तेईसवें का ए गलगोंटू।
वीतरागभयक्रोधा।
ये अच्छा क्वेश्चन है। नाइट्रोजन के लिए मटर, दालें है ना, दालें, दालें अच्छी रहती है अनाज के बजाय नाइट्रोजन में।
उपासिता। बहवो ज्ञानसमृद्धा।
अब ये इनके आंसर है, आप आराम से मिलान कर लेना दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना। 25 मिनट का हो गया है। और अब जो है आप कमेंट करके बताना, अगर 10 कमेंट आ गए कि आठवीं क्लास का बनाओ तो आठवीं क्लास का भी इसी तरह से बना देंगे जो सिलेबस में है। आठवीं में मुझे लग रहा है कम ही पाठ है, उसका छोटा ही वीडियो बनेगा, तो आप कहेंगे तो 6 7 8 का और बना देंगे। धन्यवाद दोस्तों।